हेलो बच्चों, welcome to the children class S Khan में आपका स्वागत है। और आज आप बच्चों हमारे साथ सीखने वाले हैं छोटा आ से आहा तक, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को सिखाऊंगी कलर्स नेम। तो चलिए एक के साथ दो काम करते हैं। यह है छोटा आ से आहा तक और पहले कलर्स नेम सीख लेते हैं। यह है बच्चों pink colour, green colour, purple colour, black colour, blue colour, light green colour, sky blue colour, orange colour, red colour, yellow colour. तो बच्चों अब ये हो गए हमारे कलर्स नेम। आपने इसके साथ साथ अब हमारे साथ अब जो सीखना है वो सीखना है छोटा आ से अनार से आहा तक। तो चलिए हम छोटा आ से अनार बनाना सिखाते हैं आपको। तो ये है छोटा आ से अनार। तो आप भी अपनी कॉपी पर लिखिए छोटा आ से अनार। अब बच्चों हम बनाना सिखाएंगे आप लोगों को बड़ा आ से आम। तो बड़ा से आम बनाने के लिए आप लोगों को दिख ही रहा है इसमें एक डंडा लगा है, यानी कि मात्रा है ये बड़ा से आम, ये है आ की मात्रा। और बच्चों मैं इसको डार्क भी करती चलूँगी ताकि आप लोगों को दिखने में आसानी हो। तो ये है बड़ा से आम। और अब आती है बच्चों छोटी ई से इमली। तो चलिए छोटी ई से इमली बताते हैं। यह है छोटी ई से इमली, इसमें कोई मात्रा नहीं होती है बच्चों। और अब आती है बच्चों बड़ी ई से ईख। तो बड़ी ई से ईख में बच्चों एक मात्रा होती है और वो कैसे लगती है, ऐसे लगती है। यह है बड़ी ई से ईख। अब आता है बच्चों छोटा ऊ से उल्लू। हाँ, यह है छोटा ऊ से उल्लू। और अब ये है बच्चों बड़ा ऊ से ऊन, बड़ा ऊ से ऊन। बच्चों आप लोग भी अपनी अपनी कॉपीज़ पर लिख के देखते रहें ताकि आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाए। यह है बच्चों री से ऋषि, री से ऋषि। और ये है बच्चों ए से एड़ी। आप लोग भी लिखते चलिए ए से एड़ी।
और अब आएगा बच्चों ऐसे ऐनक, जिसमें एक मात्रा लगती है। ये है ऐसे ऐनक, ऐनक में एक मात्रा लगा दी, ठीक है। अब है बच्चों ओ से ओखली, ओ से ओखली में भी बच्चों एक डंडा और एक मात्रा लगती है, ओ से ओखली। अब आता है बच्चों औ से औरत, ये है औ से औरत। औरत में बच्चों एक डंडे के साथ दो मात्राएं लगती हैं, ये याद रखिएगा, एक डंडे के साथ दो मात्रा। अब ये आएगा अंग से अंगूर, अंग से अंगूर बच्चों, अंग से अंगूर में ऊपर बिंदी लगती है, अंग से अंगूर। अब ये लास्ट है आहा खाली, तो इसको बनाएंगे हम ऐसे, आहा छोटा आ बनाया, उसके पीछे दो बिंदी लगा दी, तो उसे बोलते हैं आहा खाली। तो चलिए बच्चों एक बार हम लोग पढ़ के रिवाइज कर लेते हैं। ये छोटा आ से आहा तक, छोटा a se anar, बड़ा आ से आम, छोटी से इमली, बड़ी से ईख, छोटा उ से उल्लू, बड़ा ऊ से ऊन, री से ऋषि, ए से एड़ी, ऐ से ऐनक, ओ से ओखली, औ से औरत, अंग से अंगूर और ये लास्ट आहा खाली। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों आप लोगों को ये आ से आहा तक की वीडियो बिल्कुल समझ में आई होगी और आप लोग सीख भी गए होंगे। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को एक लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और आने वाली वीडियो के लिए आप लोग मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिएगा और बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, क्योंकि अगर आप लोग मेरी वीडियो को बेल आइकन दबाएंगे तो आप लोगों को आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन ज़रूर मिल जाएगी। ओके बाय बच्चों।